नमस्कार दोस्तों दोस्तों Akhilesh yadav ने प्रदेश के एक युवा नेता को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। सपा मुखिया ने समाजवादी कुटिया के संस्थापक एडवोकेट ऋषि चंद्र यादव को समाजवादी अधिवक्ता सभा की प्रदेश कार्यकारिणी में प्रदेश उपाध्यक्ष की बड़ी जिम्मेदारी दी है। जौनपुर से ताल्लुक रखने वाले युवा नेता ऋषि चंद्र यादव को ये जिम्मेदारी देकर Akhilesh yadav ने यूपी में एक नया गेम प्लान सेट कर दिया है। दोस्तों, सपा मुखिया हमेशा से युवाओं के चहेते रहे और उसी कड़ी में उन्होंने ऋषि चंद्र यादव को प्रदेश कार्यकारिणी में प्रदेश उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी देकर प्रदेश के युवाओं को जागरूक और सपा के पाले में लाने का पूरा प्लान सेट कर दिया है। दोस्तों, वैसे अगर ऋषि चंद्र यादव की बात करें तो वो पेशे से एक वकील हैं, पर इससे बड़ी बात यह है कि वो हमेशा गरीबों, पिछड़ों की मदद करते रहते हैं। वो अनाथ से लेकर गरीब बच्चों को मुफ्त शिक्षा के साथ उनकी पूरी जिम्मेदारी खुद उठाते हैं। कोविड के टाइम उन्होंने बहुत से मजदूरों को, बहुत से अनाथ बच्चों को, बहुत से गरीब बच्चों को मुफ्त में खाना दिया, उनके रहने का एक ठिकाना दिया। ऐसे में एक ऐसे युवा नेता को इतनी बड़ी जिम्मेदारी देकर Akhilesh yadav ना केवल जौनपुर के क्षेत्र को मजबूत करना चाह रहे हैं, बल्कि यूपी को भी युवा के जरिए एक बार फिर मजबूत करना चाह रहे हैं। दोस्तों, प्रदेश उपाध्यक्ष की ये बड़ी जिम्मेदारी Akhilesh yadav के निर्देश और प्रदेश अध्यक्ष श्यामलाल पाल की अनुमति पर दी गई है। अब हम आपको वो पत्र पढ़कर बताने जा रहे हैं जिसके जरिए इस बात का ऐलान किया गया कि ऋषि चंद्र यादव अब उपाध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किए जाएंगे। देखिए, जो लेटर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं उसमें लिखा है कि samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री Akhilesh yadav जी के निर्देशानुसार व samajwadi party के प्रदेश अध्यक्ष माननीय श्री श्यामलाल पाल की अनुमति से ऋषि चंद्र यादव ग्राम मोहिउद्दीनपुर पोस्ट कोड्डा जिला जौनपुर को समाजवादी अधिवक्ता सभा की प्रदेश कार्यकारिणी में प्रदेश उपाध्यक्ष नामित किया जाता है। नीचे लिखा है, आशा है कि आप samajwadi party के नीतियों को जन जन तक पहुंचाते हुए संगठन को और अधिक बल एवं गतिशीलता प्रदान करेंगे, क्रांतिकारी अभिवादन के साथ। दोस्तों, Akhilesh yadav ने Rishi Yadav को जिम्मेदारी देकर न केवल जौनपुर को मजबूत करने का काम किया, बल्कि पूरे प्रदेश के यूथ और एडवोकेट डिपार्टमेंट को भी सशक्त करने का काम किया है। वैसे अब देखना यही है कि ऋषि चंद्र यादव सपा मुखिया Akhilesh yadav की दी हुई जिम्मेदारी को कितनी बखूबी से निभाते हैं। पर दोस्तों, इस नई नियुक्ति के साथ ये कहा जा रहा है कि अब युवाओं में, वकीलों में जो इनका एक अलग डिपार्टमेंट होता है, इसके ज़रिए समाज को न्याय मिलने का काम और मजबूत होगा। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।